मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा भारत देश में आप जानते हैं कि 4500 से जादा बनवासी जातियां हैं 4556 है कुछ बनवासी जातियां जैसे गौंड हैं वो एक बनवासी जाती है ऐसे ही गौंड जैसे 4500 से जा सम्मेलन्मे में गया और वहां किसी को सती किया जाना था मैंने का चल के देखूं यह होता क्या है सती होना तो वहां हुआ यह था कि एक महिला के पती का देहान्त हो गया स्वर्गवास हो गया और पती का स्वर्गवास हो गया तो उसकी अंतिम यात्रा के लिए गाउं के लोग करती हैं और संस्कृत के मंत्र बोलते हैं कभी-कभी उनको भूल जाएं तो वह अपनी भाषा के मंत्र बोलने लगते लेकिन मंत्र उचार होता है बराबर होता है पूरे समय होता है जितने समय तक लाश जलती है तब तक वह मंत्र उचार करते की जिम्मेदारी लेगा उप्रश्न पूछ रही है और बड़े सुन्दर शब्दों में वो कह रही है कि भारत के शास्त्रों ने हमेशा इस्त्री को सुरक्षित रहना ये आवश्यक क्योंकि उसको जीवन बढ़ाना है तो इसलिए उसको सुरक्षा की जरूरत है प्राकरतिक सुरक्षा भी चाहिए दूसरे तरह की भी सुरक्षा चाहिए फिर वो पूछेगी कि इस समाज के आचारे लोग उपाचारे लोग मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर हां बोला तो उनके पास आजाएगी नहीं तो वापस और आखरी चक्कर सात्मा जब लगाएगी तो वो पूछेगी कि क्या पुरोहित क्या पुरोहित मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर पुरोहितों ने हाँ बोला तो उनके पास आएगी नहीं तो चक्कर लगा के गाउं छोड़के चली जाएगी और गाउं कहेगा कि वो सती हो गई ये है सती होना और इसको बिगाड़ दिया अंग्रेजों ने क्या कहा कि उसको जवरजस्ती चिता में धकेल देंगे और ये कर देंगे फिर वो जाती कहा है उसके पीछे पीछे में गया तो उस गाउं का कोई मंदिर होगा वहां जाएगी और अपना बाकी जीवन उसी मंदिर में बिताएगी वो ये कहती है कि जब कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा तो अब भगवान मेरे लिए जिम्मेदारी लेंगे तो मंदिर में जाके पूजा करेगी पाट करेगी अपना जीवन उसी से चलेगा उसका और जैसे ही वो मंदिर में जाके पाठ पूजा करने लगेगी तो समाज की आधरनिय हो जाएगी और सब उसको साष्टा में दंडवत प्रणाम करेंगे फिर हम गोंड लोग कहेंगे कि ये हमारी सती है हम उसको एक्स्प्लेनेशन क्या देंगे वो पती के साथ जिंदा जला दी गई वो सती है सती होना कोई उंचा कर्म रहा है इस देश में हम उसको समझ नहीं पाए अंग्रेजों ने जो डेस्क्रिप्शन दे दिया उसी को अंतिम मान के हमने अपना मान लिया कि ऐसा ही कुछ होता होगा ये होता है और ये सिर्फ गोंडों में ही नहीं होता भीलों में भी होता है गोंड है भील है जितने तरह की जंजातियां है ज्यादा तर में ये होता है तो मैकोले कह रहा है कि भारत में तो इस्तरियों का इस्थान बहुत उंचा है परिवार में उंचा है, समाज में उंचा है भाशा उनके यहां से निकली है functional knowledge उन्होंने समाज को दिया है इसलिए इन के लिए तो सब कुछ विशेश होता है इसलिए गुरुकुलों में आचारे इस्तर पर बहुत इस्त्रियां है ये हेरानी की बात नहीं वो कहता हमारे समाज में उल्टी इस्तती है इस्तरियों का इस्तान सबसे नीचे है इसलिए हमारे यहां हर काम में वो सबसे पीछे है